शहर में लगातार बढ़ते स्वाइन फिलो की बीमारी को देखते हुए कलेक्टर भरत यादों ने नगर निकम को निर्देश दिये थे कि शहर में घूम रहे सुवरों को जल से जल पकड़ा जाए जिसके तहत नगर निकम के कर्मिचारियों ने सडकों में घूम रहे सुवरों को पकड़ने पहुँचे तो सुवर पालकों ने उन पर हमला कर दिया इस हमले में निकम के दो कर्मिचारी घायल हुए है जिन्हों ने अपने साथ हुई मारपीट की शिकायत गोहलपूर थाने में दर्च करवाई है इधर विवात की सुचना के बाद नगर निकम के अधिकारी भी थाने पहुँच गए बताय जा रहा है कि कलेकटर के निर्देश का पालन करते हुए नगर निकम का अमला सुखर पकड़ने के लिए चंडाल भाटा पहुचा था इस दोरान जब नगर निगम कर्मी सडकों पर घूम रहे सूरों को पकड़ने का काम कर रहे थे तब ही सूर पालकों ने नगर कर्मीयों को पकड़ कर पहले तो उनके साथ जमकर मारपीट की और फिर बाद में उन्हें खंबे में बांध कर रखा निगम कर्मिचारियों को बंधग बनाने की सूचने जब अधिकारियों और उनके साथियों को लगी तब वे मौके पर पहुँचे और दोनों ही निगम कर्मियों को आजात करवाया वही निगम कर्मियों की शिकायत पर ठाना गोहलपुर में सुहर पालकों के खिलाफ मारपीट और सास की काम में बादा डालने का मामला दर्च करा कर हमलावरों की तलास शुरू कर दिया है हम आपको बता दे कि दो दिन पहले स्वास भाग की बैटक की गई थी इसी बैटक में निगम को निर्देश दिये गए थी कि वे सहरों में घूम रहे सुहरों को पकड़ कर उन्हें सहर के बाहर करें जिससे हमारे अधीनस्त जो सुवर पकड़ रहे लोगों को सनोच सुवर पालक द्वारा और एवं उनके साथियों द्वारा बहुत गंभीर मार पीट की गई जिससे दो कर्मचारी हमारे घायल हो गए हैं और हमें भी थोड़ा अंदरूनी चोटे आई हैं हमें भी मारा गया और जान से मारने की धंगी दी गई और ऐसा हमारे साथ पहली बार नहीं हुआ कई अनेकों बार हो चुका है लेकिन इसके बाद भी हम लोग अपने अच्छ अधिकारियों के आदेस का पालन करने वाले ल सुर डोड़ता गया कम से कम पुलिस से हमारा रहा 500 मीटर का अंतर हो गया 500-200 मीटर का इसलिए हाथसा हो गया पुलिस के सामने उन प्रहुंट नहीं पड़ रही ती जिसनोर्ष गुमार है और उसके दो तीन साथी थे किन को चोट्टोट आई है है हमारे दो रिंग और झाल, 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 झाल